दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Union Bank of India 2024 online form fill up के बारे में। तो दोस्तों, Union Bank of India में यहाँ पर नया नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, जिसका ऑनलाइन फॉर्म आप घर बैठे किस तरीके से भर सकते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप इसकी डिटेल्स और फॉर्म भर के दिखाऊंगा कि आपको किस तरीके से अपना ऑनलाइन फॉर्म भरना है घर बैठे। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आपको सबसे पहले I B P S online dot I B P S dot in की ये ऑफिशियल साइट पर आना है। यहाँ से आपका फॉर्म फिलअप होगा। तो आपको इसकी लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, डायरेक्ट आप लिंक के द्वारा इस पोर्टल पर आ जाएंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो फॉर्म भरने की स्टार्ट डेट है चौबीस दस दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट है। आप इसे तेरह ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मैं आपको इसकी डिटेल्स बताता हूं, फिर फॉर्म भर के दिखाता हूं। तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं Union Bank of India की तरफ से यहां पर सेंट्रल ऑफिस मुंबई की तरफ से यहां पर जो इसका नोटिफिकेशन जारी किया हुआ है। यहाँ पर जो recruitment of local bank officer L B O की पोस्ट रहेगी 2025-26 के लिए। यहाँ पर दोस्तों online registration application and payment of fee from चौबीस दस चौबीस से इकतीस तेरह ग्यारह दो हज़ार चौबीस तक भराएंगे। तो यहाँ पर दोस्तों पोस्ट नेम आप देख सकते हैं, लोकल बैंक ऑफिसर की पोस्ट रहेगी। यहाँ पर इसकी जो सैलरी की बात करेंगे बहुत ही शानदार सैलरी है। यहाँ पर वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर टोटल एक हज़ार पाँच सौ, टोटल पंद्रह सौ पोस्ट पर यहाँ पर भर्ती निकाली गई है, जिसका यहाँ पर दोस्तों स्टेट वाइज यहाँ पर कैटेगरी वाइज आपको कितनी जो वैकेंसीज है वो यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, तो यहाँ पर ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया भी आप चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पर एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर दोस्तों आपको regular bachelor degree in any discipline, तो यहाँ पर आपको मिनिमम कोई भी बैचलर डिग्री आपके पास में होना चाहिए, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर दोस्तों उसके बाद में यहाँ पर cut off date of eligibility आप देख सकते हैं। यहाँ पर किस कैटेगरी को एज में छूट मिलेगी वो भी यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आपको ये जो सारा इसका जो नोटिफिकेशन है, यहाँ पर आपको ऑनलाइन एग्जामिनेशन टेस्ट की बात करें तो यहाँ पर आपका जो टेस्ट रहेगा, यहाँ पर सिलेबस की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो सिलेबस आपका यहाँ पर रहने वाला है, number of question, maximum mark, medium of exam और यहाँ पर टाइम। तो यहाँ पर दोस्तों आपका सिलेबस भी देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको फॉर्म भरने से पहले ये सारा जो नोटिफिकेशन है अच्छे से चेकआउट कर लेना है। अगर आप एलिजिबल है तो फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको फॉर्म भर के दिखाता हूँ। तो यहाँ पर आपको दोस्तों इस पोर्टल पर आना है और click here for new registration इस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर आपको जो भी डिटेल्स बता रहा हूँ वो यहाँ पर सैंपल के तौर पर डेमो डिटेल्स है। इस तरीके से आपको अपनी डिटेल्स डालना है।
तो दोस्तों यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम डालना है इस तरीके से। यहाँ पर दोबारा से फर्स्ट नेम डालेंगे, यहाँ पर मिडिल नेम है तो दे देंगे। उसके बाद में यहाँ पर आपको लास्ट नेम देना है। यहाँ पर दोस्तों आता है आपका मोबाइल नंबर, इन दोनों बॉक्स में अपना वैलिड मोबाइल नंबर डालेंगे, अल्टरनेट नंबर देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी डाल देना है और उसके बाद में एट the rate के बाद में डोमेन नेम यहाँ से सेलेक्ट करना है। यहाँ पर अपनी फुल ईमेल आईडी डालेंगे और उसके बाद में इस कैप्चा को इस बॉक्स में फिल करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट इस पर क्लिक करेंगे। अगली स्टेप आती है आपको अपना स्कैन फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करना है। यहाँ पर जिसका साइज़, यहाँ पर फोटोग्राफ सिग्नेचर का साइज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपका मिनिमम यहाँ पर दोस्तों साइज़ आप देख सकते हैं इसका। उसके बाद में चॉइस फाइल पर क्लिक करेंगे, अपना फ़ोटो अपलोड करेंगे और यहाँ पर अपना सिग्नेचर अपलोड करेंगे। आपका दोनों चीज़ अपलोड होने के बाद में इन दोनों बॉक्स पर आपको टिक कर देना है और उसके बाद में नेक्स्ट बटन पर क्लिक करना है। तो अगली स्टेप आती है यहाँ पर फिर आपको state UT when to apply for. तो यहाँ पर दोस्तों आपको कौन से स्टेट से आप आवेदन करना चाहते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, वो सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों लोकल लैंग्वेज, आप जहाँ से अप्लाई कर रहे हैं वहाँ की आपको लोकल लैंग्वेज आना ज़रूरी है, तो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में are you proficient in reading और राइटिंग और स्पीकिंग, आपको लिखना, पढ़ना, बोलना, undertaking the specified local language selected state की होना चाहिए, तो यहाँ पर यस आएगा। उसके बाद में यहाँ पर do you have ten twelfth standard marksheet certificate evidencing having study specified local language the state apply for, तो यहाँ पर आपकी दसवीं बारहवीं में होना चाहिए जो लोकल लैंग्वेज होती है, तो यहाँ पर यस कर देंगे। यहाँ पर दोस्तों कैटेगरी, आप यहाँ पर you are है, E W S, O B C, S C, S T, जो भी आपकी कैटेगरी है वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आता है are you person with benchmark disability में आते हैं, तो यहाँ पर यस करेंगे और यहाँ पर अपनी डिसेबिलिटी का प्रकार यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर दोस्तों उसका सब टाइप डिसेबिलिटी वो यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे। तो ये डिटेल्स आपको दे देना है। अगर डिसेबिलिटी में आप नहीं आते हैं तो नो पर टिक कर देंगे। उसके बाद में यहाँ पर ये ऑटोमेटिक यहाँ पर ब्लॉक हो जाएंगे सारे ऑप्शन जो एप्लीकेबल नहीं रहेंगे वो। उसके बाद में यहाँ पर आता है आपका are you person with specified disability covered under the definition of second, तो यहाँ पर दोस्तों आपको इस कैटेगरी में आते हैं तो यस करेंगे, अदरवाइज़ नो पर टिक करना है। उसके बाद में यहाँ पर आता है are you child family members, तो यहाँ पर भी आपको नो पर टिक कर देना है। अगर इस कैटेगरी में आते हैं तो यस करेंगे। यहाँ पर दोस्तों are you an ex serviceman, तो यहाँ पर अगर आप इस कैटेगरी में हैं तो यस करेंगे, नहीं तो आपको नो पर टिक करना है। उसके बाद में आता है religion which you are belong, तो यहाँ पर दोस्तों अपना रिलीजन सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद में अगर आप माइनॉरिटी कम्युनिटी में आते हैं तो यहाँ पर यस कर देंगे, नहीं आते हैं तो नो पर टिक करेंगे। यहाँ पर आता है आपका नेशनलिटी सिटीजनशिप, तो यहाँ पर आपको अपने इंडियन सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर state UT which exam centre belong, तो यहाँ पर दोस्तों आप कहाँ पर अपना एग्जामिनेशन सेंटर चाहते हैं वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर सेंटर ऑफ एग्ज़ाम, यहाँ पर दोस्तों जो सिटी सेलेक्ट करेंगे उसमें कहाँ पर चाहिए तो वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों आता है डेट ऑफ बर्थ, यहाँ पर आपको जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर जेंडर, आप मेल कैंडिडेट है या फीमेल कैंडिडेट सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर do you have twin brother sister, अगर आप जुड़वा भाई बहन हैं तो यहाँ पर यस करके मेल है फीमेल वो यहाँ पर सेलेक्ट करके उसका नाम दे देना है। अगर नहीं है तो नो पर टिक करना है। उसके बाद में आता है मैरिटल स्टेटस, आपकी शादी हो गई है तो यहाँ पर मैरिड करेंगे, नहीं हुई है तो अनमेरिड करेंगे। उसके बाद में यहाँ पर फादर्स नेम डालेंगे, यहाँ पर मदर्स नेम डालेंगे। यहाँ पर दोस्तों एड्रेस फॉर करस्पॉन्डेंस, तो यहाँ पर आपको अपना लोकल एड्रेस डालना है। Address one, address two, address three में अपना फुल एड्रेस डालेंगे। यहाँ पर अपनी डिस्ट्रिक्ट का नाम डालेंगे और यहाँ पर अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेंगे जो भी आपका स्टेट है। उसके बाद में यहाँ पर अपने एरिया का पिन कोड डालेंगे और यहाँ पर आपका लोकल और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो इस डब्बे पर टिक कर देंगे। अगर आप परमानेंट अलग से देना चाहते हैं तो यहाँ पर अलग से भी दे सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर choice address for GST invoicing, कोई भी एक एड्रेस सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में दोस्तों वैलिड your detail पर क्लिक करके सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। दोस्तों अगली स्टेप आती है यहाँ पर एसेंशियल क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पर आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन डिटेल्स है वो यहाँ पर ऐड करना है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको ग्रेजुएशन की डिटेल्स डालना है। तो यहाँ पर ड्यूरेशन ऑफ कोर्स, तो यहाँ पर फुल टाइम रेगुलर, तो यहाँ पर ये आ जाएगा आपका। उसके बाद में यहाँ पर आपको डिग्री सेलेक्ट कर लेना है, आपकी आर्ट्स था, कॉमर्स था, साइंस, मैनेजमेंट, एग्रीकल्चर या अदर, तो वो यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद में यहाँ पर डेट ऑफ पासिंग, जो जिस डेट को आपने पास किया आपकी मार्कशीट पर होती है वो डेट यहाँ पर डाल सकते हैं। यहाँ पर आपको अपना परसेंटेज डाल देना है इस तरीके से। उसके बाद में कौन सी क्लास पास हुए सेलेक्ट करेंगे। और उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों अगर आपके पास में पोस्ट ग्रेजुएशन भी है तो उसकी डिटेल्स भी आप दे सकते हैं। अदर डिटेल्स भी यहाँ पर जो भी है वो सभी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों अगर आपको वर्क एक्सपीरियंस है आपके पास में इस फील्ड का तो यहाँ पर यस करके उसकी डिटेल्स यहाँ पर दे देना है और यहाँ पर ऐड कर देना है। अगर एक से ज़्यादा है तो, नहीं है तो आप नो पर टिक कर सकते हैं। उसके बाद में लोकल लैंग्वेज आपको आना चाहिए, रीड राइट स्पीक तीनों। उसके बाद में सेकंड लैंग्वेज आप देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं, थर्ड लैंग्वेज भी दे सकते हैं। अगर एक ही लैंग्वेज देना है तो एक भी दे सकते हैं। उसके बाद में वैलिड your detail पर क्लिक करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट इस पर क्लिक करेंगे। दोस्तों फिर यहाँ पर आपको एक बार सारी जो डिटेल्स है प्रीव्यू चेकआउट कर लेना है। आपने जो भी डिटेल्स भरी है वो अच्छे से चेकआउट कर लेना है। उसके बाद में यहाँ पर दोस्तों I agree इस पर टिक करेंगे और कंप्लीट रजिस्ट्रेशन इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, ओके करेंगे। और डॉक्यूमेंट अपलोड, तो यहाँ पर आपको लेफ्ट थंब इम्प्रेशन और यहाँ पर हेड हेड राइटिंग डिक्लेरेशन ये आपको अपलोड करना पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आपको इसकी जो डॉक्यूमेंट, इसका जो साइज़ है यहाँ पर क्लिक करके देख लेना है। तो दोस्तों आपको हेड राइटिंग में क्या लिखना है तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन में जाना है। नोटिफिकेशन के पेज नंबर थर्टीन, तेरह पेज नंबर पर आएंगे। उसके बाद में यहाँ पर the text for the hand writing declaration is as follow. तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर जो लाइन दी हुई है तीन लाइन, यहाँ पर इसको आपको एक वाइट पेपर पर उतार देना है। यहाँ पर आई और यहाँ पर खाली जगह में आपको नेम ऑफ the candidate अपना नेम डालना है और यहाँ पर सेम टू सेम आपको अपनी हेड राइटिंग में एक वाइट पेपर पर इसको लिखना है। उसके बाद में उसको स्कैन करके और यहाँ पर आपको अपलोड करना है। और यहाँ पर लेफ्ट थंब इम्प्रेशन, उल्टे हाथ के अंगूठे का निशान यहाँ पर लगाकर वो भी आपको स्कैन करके अपलोड करना पड़ेगा। इसका साइज़ यहाँ पर देख लेना है। दोनों चीज़ें अपलोड होने के बाद में इस कैप्चा को फिल करेंगे, सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। मैं यहाँ पर दोस्तों आपको आपकी जो फॉर्म की पेमेंट लग रही है वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। फिर आपको इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिल कर देना है और उसके बाद में सबमिट बटन पर क्लिक करना है, ओके करना है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ देर वेट करना है, आपकी जो पेमेंट विंडो है वो ओपन हो जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों आपको रिफ्रेश नहीं करना है, वेट करना है। यहाँ पर आपकी पेमेंट विंडो ओपन हो जाएगी। उसके बाद में डेबिट कार्ड, इंटरनेट बैंकिंग या वॉलेट या फिर क्यूआर कोड, जिस भी ऑप्शन से आपको पेमेंट करना है वो यहाँ पर सेलेक्ट करके और मेक पेमेंट इस पर क्लिक करके अपने फॉर्म की फाइनली पेमेंट कर देना है। जैसे ही पेमेंट हो जाएगी तो आपका फाइनली फॉर्म सबमिट हो जाएगा। उसका प्रिंट आउट निकाल कर सेव करके अपने पास में रख लेना है। तो दोस्तों इस तरीके से आप union Bank of India local bank officer LBO 2025-26 के लिए अपना ऑनलाइन फॉर्म घर बैठे आसानी से भर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल पर पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।